दोस्तों, वैसे तो Punjab National Bank में आधार कार्ड से UPI पिन सेट करने की ऑप्शन 15 से 20 दिन पहले ही आ चुकी थी, जिसकी वीडियो मैंने आप लोगों को दी थी। लेकिन लगभग 10 दिनों तक आधार कार्ड से UPI पिन सेट नहीं हो रहा था Punjab National Bank में, लेकिन फाइनली 2-3 दिन पहले इसको फिक्स किया गया और अभी भी बहुत सारे यूजर्स का नहीं हो रहा है UPI पिन सेट आधार कार्ड से, तरह तरह की परेशानी हो रही है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपका क्यों सेट नहीं हो रहा है, कैसे सेट होगा। तो चलिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। अगर आप Punjab National Bank के खाता धारक हैं और bhim एप्लीकेशन के अंदर UPI पिन सेट करना चाहते हैं आधार कार्ड से, तो बाकी ये किसी भी ऐप में नहीं आई है, इसलिए bhim एप्लीकेशन में ही आधार कार्ड से UPI पिन सेट होती है pnb में, और बाकी के बहुत सारे अभी कुल मिला के तेरह चौदह बैंक में आ चुकी है। तो देखिए, सबसे पहले इस परेशानी को समझते हैं कि आखिर कौन-कौन सी परेशानी आ रही है लोगों को। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर, मेरे पास जो अभी बैंक है वो दूसरा बैंक है, मतलब Punjab National Bank का दूसरा खाता है, जिसमें अगर मैं आपको बताऊं इसमें दूसरा नंबर रजिस्टर है। तो यहाँ पर अगर हम क्लिक करते हैं Punjab National Bank के ऊपर और यहाँ पर आधार कार्ड सेट करने के ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, तो चलिए यहाँ पर सेट UPI पिन पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आधार कार्ड के ऑप्शन तो हमें मिल रही है, लेकिन आधार कार्ड के ऑप्शन मिलने के बाद जैसे ही हम आगे प्रोसीड करते हैं तो हमसे जो है आधार कार्ड के शुरू के छः डिजिट मांगा जा रहा है, मतलब शुरुआती छः अंक देना है बारह में से, ठीक है। तो यहाँ पर ये पहला बैंक होगा Punjab National Bank जो कि शुरू के छः डिजिट मांग रहा है, जबकि सारे बैंक आखिरी के चार डिजिट मांग रहे थे जितने में भी अभी तक ये फीचर आई है। तो ये तो हो गई, अभी जो है देख सकते हो आप छह अंक मांग रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन यही मेरे पास दूसरा फोन में Punjab National Bank का दूसरा अकाउंट किसी दूसरे नंबर से लिंक है, तो वो यहाँ पर आप देख सकते हो। चलिए यहाँ पर लॉगिन में इशू आ रही है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जब भी हम आधार कार्ड से UPI पिन सेट करने जाते हैं तो ये हमसे आखिरी के चार नंबर मांग रहा है। अब देखिए बैंक वही है, बस अकाउंट चेंज है, तो ऐसे कैसे हो सकता है कि किसी से शुरू के छह नंबर मांगे और किसी से आखिरी के चार नंबर मांगे। ऐसा अभी तक किसी भी बैंक में नहीं हुआ है। प्रोसेस सबके लिए समान होता है, जो भी रिक्वायरमेंट होती है वो सबके लिए समान होती है। और एक और बात यहाँ पर यह है दोस्तों कि जैसे ही हम कोई अपना आधार नंबर डालते हैं आखिरी के चार डिजिट ऑटोमेटिक ये एरर बता देता है, मतलब ये आगे ही नहीं बढ़ता है कि हमने सही दिया है या फिर गलत दिया है। तो यहाँ पर सीधा पता चल रहा है दोस्तों कि अभी आधार कार्ड से UPI registration करने के लिए Punjab National Bank के अंदर ऐसा नहीं है कि आप ही के साथ प्रॉब्लम हो रहा है, ये प्रॉब्लम बैंक की तरफ से हो रही है, क्योंकि हमारे एक और अकाउंट है जिसमें आप देख सकते हैं कि आधार कार्ड नॉट लिंक्ड बता रहा है, जबकि इसमें आधार कार्ड लिंक है। तो बहुत से लोग कह रहे थे कि आधार कार्ड सर मेरा लिंक है और मेरा नहीं हो रहा है, नॉट लिंक बता रहा है। तो ये एरर बैंक की तरफ से आ रही है, आप में कोई इशू नहीं है, आप बेफिक्र रहिए। और हो सकता है तो अगर आपका लिंक नहीं है और अगर आपको डाउट है कि नहीं लिंक है कि नहीं है, तो फिर आप Punjab National Bank में ऑनलाइन ही तो लिंक कर सकते हैं। प्रोसेस मैंने बता दिया है चैनल के ऊपर कि कैसे आप Punjab National Bank में घर बैठे ही आधार कार्ड लिंक कर सकते हो, और वो भी पता नहीं कितने दिन में होगा लिंक, इसकी गारंटी मैं नहीं लेता, चूंकि बहुत ही काफ़ी कम जो है यहाँ पर बहुत स्लो वर्क कर रहा है pnb का, चूंकि वहाँ पर ओटीपी आने में दो दिन लग जाता है, किसी किसी का हैंड टू हैंड आ ही जाता है।
तो ऐसी परेशानी चल रही है। अब किसी से छः डिजिट मांगे, किसी से चार डिजिट, यहाँ पर ही आप देख रहे हो कि गड़बड़ तो है कुछ ना कुछ, क्योंकि सबसे चार डिजिट मांगता है या फिर छः डिजिट। लेकिन बहुत सारे यूजर्स जो जिन्होंने पिन सेट किया है वो कह रहे हैं कि सिर्फ छः डिजिट मांगा जा रहा है शुरू का, तो मुझसे चार डिजिट क्यों मांगा जा रहा है, मैं उसका दुश्मन थोड़े ना हूँ। मतलब कुल मिला के इशूज चल रही है। इस समस्या का समाधान सिर्फ PNB कर सकता है, आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए वेट एंड वॉच करिए, जैसे ही प्रॉब्लम फिक्स होगी आप लोगों को बता देंगे चैनल के ऊपर, या फिर आप खुद ही सेट कर पाइएगा। जैसे ही आप रोज विजिट करते रहिए, 24 घंटे के बाद चेक करते रहिए, और अगर सेट हो जाती है तो हमें बताइए कमेंट सेक्शन में, ताकि और लोगों को भी पता चल सके कि पिन सेट हो रहा है Punjab National Bank के अंदर। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाजत, थैंक यू.